प्रश्न एक, निम्नलिखित प्रत्येक A.P में पूछे गए पदों को ज्ञात करें। प्रश्न एक का पहला, तो यहाँ पे है एक, छ, ग्यारह, सोलह, यहाँ पे इकसठवां पद पूछ रहा है। देखिए टी इकसठ मतलब इकसठवां पद ज्ञात करना है। तो ये क्या है, समानांतर श्रेणी है। देखिए एक, छः, ग्यारह, सोलह, ये क्या है, समानांतर श्रेणी है। तो यहाँ पे A.P मतलब क्या हुआ, तो कह रहा है निम्नलिखित प्रत्येक A.P में, A.P मतलब समानांतर श्रेणी, समानांतर श्रेणी को इंग्लिश में A.P कहते हैं, ठीक है। तो ये समानांतर श्रेणी दिया हुआ है जिसमें कि तो लिखेंगे ए बराबर, ए बराबर एक हो गया, ए मतलब होता है पहला पद, तो पहला पद एक है, कॉमा डी बराबर, डी मतलब होता है सार्वंतर, तो ये तो A.P में है ही, कोई, कोई भी दो पदों को घटा देंगे तो सार्वंतर निकल जाएगा। देखिए तो दूसरा पद में से पहला पद को घटा देंगे या तीसरा पद में से दूसरा पद को घटा देंगे या चौथा पद में से तीसरा पद को घटा देंगे, तो ये समानांतर श्रेणी में है, तो कोई भी दो पदों को घटा देंगे तो इसका सार्वंतर यानी डी निकल जाएगा। तो छः में से एक घटा देंगे यानी दूसरा में से, दूसरा पद में से पहला पद को घटा देंगे तो पाँच आ जाएगा। तो पहला पद एक हो गया, सार्वंतर हो गया पाँच। अब हमको निकालना है इकसठवां पद, तो इसका एक सूत्र होता है टी एन बराबर, टी एन बराबर ए प्लस एन माइनस एक इंटू डी। देखिए ये सूत्र होता है टी एन बराबर ए प्लस एन माइनस एक गुना डी। तो इस सूत्र के माध्यम से हम इकसठवां पद यहाँ पे ज्ञात कर लेंगे। तो इस सूत्र से कोई भी पद समानांतर श्रेणी का हम ज्ञात कर सकते हैं। बस हमको मालूम होना चाहिए पहला पद यानी ए और सार्वंतर यानी डी।
तो लिखेंगे अतः टी इकसठ, इकसठवां पद निकालना है तो एन के जगह पे इकसठ लिखेंगे, एन के जगह पे इकसठ लिखेंगे तो ए हो गया एक, ए यानी पहला पद एक है, ठीक है, तो ए के जगह पे एक लिख दिए, एन के जगह पे क्या लिखेंगे इकसठ, और डी के जगह पे क्या लिखेंगे, डी के जगह पे पाँच, सार्व अंतर कितना आया है पाँच। तो इस तरह इस सूत्र पे बैठा देंगे, एन के जगह पे इकसठ, ए के जगह पे एक, एन के जगह पे इकसठ और डी के जगह पे पाँच। तो हो जाएगा एक जोड़ इकसठ में से एक घटाएंगे साठ आ गया, तो साठ गुना पाँच लिख देंगे तो हो जाएगा एक जोड़ साठ पचे तीन सौ, तो तीन सौ जोड़ एक हो जाएगा तीन सौ एक, यानी इकसठवां पद आ गया तीन सौ एक। तो इस तरह से इस प्रश्न को हल करेंगे। यानी इस समानांतर श्रेणी में इकसठवां पद आएगा तीन सौ एक। देखिए एक छः ग्यारह सोलह, यानी पाँच पाँच जोड़ते जाना है, सोलह पाँच इक्कीस हो जाएगा, इक्कीस पाँच छब्बीस, ऐसे करते करते इकसठवां पद आ जाएगा तीन सौ एक। तो इस सूत्र को याद रखना है, टी एन बराबर ए प्लस एन माइनस एक गुना डी, यानी टी एन बराबर ए प्लस एन माइनस एक इंटू डी। दूसरा प्रश्न, ए बराबर तीन, ए बराबर तीन, डी बराबर दो, डी बराबर दो, तो निकालना है टी एन और टी दस। तो ए क्या हो गया पहला पद, तो पहला पद दिया हुआ है तीन, डी, डी मतलब हो गया सार्वंतर, तो सार्वंतर दो दिया हुआ है, और हमको निकालना है टी एन, एनवा पद निकालना है और दसवां पद निकालना है, ठीक है। देखिए टी एन का मतलब हो गया एनवा पद, टी दस का मतलब हो गया दसवां पद, तो एनवा पद और दसवां पद ज्ञात करना है। पहला पद और सार्वंतर दिया हुआ है, तो देखिए सूत्र क्या होता है, टी एन बराबर ए प्लस एन माइनस एक इंटू डी, ये होता है सूत्र। यानी एनवा पद बराबर होता है ए प्लस एन माइनस एक इंटू डी। तो एनवा पद ज्ञात करने के लिए ये सूत्र है, ए हो गया पहला पद, डी हो गया सार्वंतर और एन हो गया जो पद निकालना है हमको। तो पहले हमको निकालना है एनवा पद, देखिए टी एन निकालना है तो एन के जगह पे एन लिखेंगे, एनवा पद निकालना है तो एन के जगह पे एन ही लिखेंगे, बराबर ए कितना है, तीन है, पहला पद तीन है तो ए के जगह पे तीन, एन के जगह पे एन ही लिखेंगे क्योंकि एनवा पद निकालना है। डी कितना है, दो है, सार्वंतर दो है, तो इस तरह से लिख लेंगे, ए के जगह पे तीन, एन के जगह पे एन ही लिखेंगे, डी के जगह पे दो लिखेंगे क्योंकि हमको निकालना है टी एन यानी एनवा पद, तो एन के जगह पे एन ही लिखेंगे। अब हो जाएगा तीन प्लस, अब दो से एन माइनस एक को गुना कर देंगे क्योंकि एन माइनस एक कोष्टक के अंदर है और गुना में दो है, तो दो गुना एन, दो एन हो जाएगा, माइनस प्लस माइनस माइनस दो गुना एक दो, यानी एन माइनस एक को दो से जब गुना किए तो दो एन माइनस दो हो गया, एन गुना दो दो एन माइनस एक गुना दो माइनस दो। अब हो जाएगा तीन में से दो घटा देंगे तो एक आ जाएगा, तो यहाँ पे हो गया दो एन प्लस एक। देखिए तीन में से दो घटाएं तो एक आ जा, एक आ जाएगा, तीन में से दो घटा दिए तो एक आ गया, तो दो एन प्लस एक आ गया एनवा पद। टी एन बराबर कितना आ गया, दो एन प्लस एक, तो एक उत्तर आ गया है। टी एन यानी एनवा पद पूछ रहा था, तो दो एन प्लस एक इसका उत्तर आ गया। अब कह रहा है कि टी दस यानी दसवां पद ज्ञात करें, तो अब हम यहाँ पे लिखेंगे चूंकि टी एन बराबर सूत्र क्या होता है, ए प्लस एन माइनस एक इंटू डी, ये होता है सूत्र। अब हमको निकालना है दसवां पद, तो एन के जगह पे दस लिखेंगे। एन के जगह पे क्या लिखेंगे? दस। ए कितना है? ए दिया हुआ है तीन, एन के जगह पे दस लिखेंगे। डी कितना है? डी है दो। ठीक है, इस तरह से सबका मान रख दिए। एन के जगह पे दस, ए के जगह पे तीन, एन के जगह पे दस और डी के जगह पे दो। अब हो जाएगा तीन प्लस दस माइनस एक, नौ हो गया, तो नौ गुना दो यानी तीन प्लस नौ दूना अठारह, अठारह तीन इक्कीस, तो दसवां पद आएगा इक्कीस। इस समानांतर श्रेणी का, इस A.P का दसवां पद इक्कीस आएगा। तो इस तरह से इस प्रश्न को हल करेंगे।